तो गाइस आ गए हम किचन में। तो देखो लिए हैं हम बॉयल करके अंडे, सात अंडे ली हूँ, इसको अच्छे से बॉयल कर ली हूँ। और कुछ ली हूँ टमाटर दो और दो तीन प्याज और लहसुन और अदरक ली हूँ। इन सब चीज़ों का हम पेस्ट बनाएंगे। इधर ली हूँ मेथी, क्योंकि हम methi anda curry बनाने चल रहे हैं, सर्दियों की ख़ास रेसिपी है ये। और ली हूँ कुछ जीरा, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता और बड़ी इलायची और काली मिर्च। तो चलो इन सब चीज़ को हम पेस्ट बना लेते हैं। टमाटर और प्याज, और दो प्याज बचा लेंगे उसमें से और एक पीस लेंगे। तो लेंगे हम मिक्सी का जार, उसी में इसको हम कटिंग करके डाल देते हैं। देखो टमाटर और प्याज को, और ये लहसुन भी डाल देते हैं। आठ दस कली लहसुन के लिए हूँ और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लूँगी, ज़्यादा नहीं लेना, बस थोड़ा लेना है। इन सब चीज़ों का हम पेस्ट बना लेते हैं। तो इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, डाल के इसको हम पीस लेते हैं। देखो पेस्ट मेरा बनके तैयार हो गया। अब इसको रखते हैं साइड में। इधर चलते हैं हम मेथी को कट कर लेते हैं, यानी छोटे छोटे पीस में इसको काट लेंगे, एकदम बारीक काटना है इसको। देखो इसको इसे हम चाकू से काट ले रहे हैं। सारी मेथी कट के हमारी रेडी हो गई। अब चलते हैं इसको हम पकाते हैं। तो गैस जला दे रहे हैं और गैस के ऊपर दिए फ्राई पैन, आप चाहे किसी भगोने में भी इसको बना सकते हैं। तो इसको इसे डाल देंगे, डाल के इसको ढक देंगे बस, और इसमें हमें कुछ नहीं डालना है, ना तो हमें पानी डालना, ना तो इसमें तेल डालना, बस इसको ढक देंगे और धीमी गैस पे इसको पकाएंगे। तो हम चलते हैं इसको दूसरी गैस पे रख देते हैं। देखो इस साइड वाली छोटी वाली गैस पे इधर हम अंडे को फ्राई करेंगे, जो अंडे बॉयल करके रखी हूँ। तो गैस पे दूसरी तरफ रख दिए हम कढ़ाई और एक तरफ रख दिए हैं फ्राई पैन। तो इसमें हम अब अंडे को बॉयल करेंगे। तो सबसे पहले हम अंडे को, अंडे में थोड़ा सा सुराख करी थी इसमें हम एक टूथपिन से। अब इसमें डाल दे रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर थोड़ा डाल दे रहे हैं और थोड़ा सा बिल्कुल नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस थोड़ा डालेंगे कोटिंग करने के लिए, ताकि अंडे का कलर अच्छा आए फ्राई करने के बाद। तब इसको इसे थोड़ा सा हिला देंगे ताकि चारों तरफ अंडे में कोटिंग हो जाए मसालों की। इधर हम कढ़ाई हमारी दो गर्म हो गई, इसमें अब हम डालेंगे सरसों का तेल, एक चम्मच बड़ा वाला चम्मच भर के तेल हम डालेंगे। तो दोस्तों वीडियो हमारी कैसी लग रही है, अगर अच्छी लग रही हो तो वीडियो को हमारे लाइक करना, अगर चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब करना प्लीज़, और बेल आइकन दबा देना ताकि जो नई वीडियो डालें वो आप तक पहुंच जाए। और कुछ अच्छा लगे तो एक प्यारा सा कमेंट कर देना, बस इतना ही करना और कुछ ज़्यादा नहीं करना है। तो देखो इधर हमारी मेथी भी पक चुकी है, इसको थोड़ा सा चला दे रहे हैं। बस इसे चला के इसको अभी हम ढक देंगे थोड़ा और ये गल जाए, यानी थोड़ा सा पक जाए अच्छे से, ताकि इसको जब हम अंडे में डालें तो बहुत अच्छे से ये पके। इधर तेल भी हमारा गर्म हो गया, तो अब चलो अंडों को फ्राई कर लेते हैं।
तो देखो अंडे हमारे अच्छे से कोट करके वो रखे हुए, इधर तेल गर्म हो गया। अब इसमें हम सारे अंडे को डाल दूँगी, डाल के इसको हम फ्राई करूँगी। जितना देर तक करेंगे कि जब तक इसके अंदर कलर नहीं आता गोल्डन सा, तो इसको हम ऐसे हम रख के चलाएंगे चम्मच से। और जब अंडे को फ्राई करने लगोगे तो अपने सामने थोड़ा प्लेट लगा नहीं तो कहीं छटकता अंडा तो चेहरे पे आ जाएगा, इसलिए ऐसे हम इसको करेंगे। तो देखो अंडा हमारा फ्राई हो गया, इसको हम निकाल ले रहे हैं। अब इसको रखते हैं साइड में और उसी तेल में हम ये जीरा, छोटी लौंग, इलायची, तेज़पत्ता जो रखते हैं गरम मसाला, इन सब चीज़ों को डाल देंगे। देखो सारी चीज़ें डाल दी इसमें, इनको थोड़ा सा देर चलाएंगे। जब ये सारी चीज़ें पक जाएगी तो इसमें हम डालेंगे एक प्याज जो काट के रखी थी स्लाइस में, इसको डाल दे रहे हैं। तो देखो इसको डाल दिए, इसको डाल के हम अच्छे से चलाएंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। यार इसको एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, बहुत बेहतरीन बनता है ये अंडा और ये मेथी, बहुत अच्छी लगती है। और सर्दियों में जो मेथी नहीं खाता ना वो इसके साथ खा जाएगा, खा लेगा, बहुत अच्छा लगता है ये। तो हमारे तरीके से एक बार ज़रूर बना के आप ट्राई कीजिएगा। देखो अब हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई। अब इसमें हम डाल दे रहे हैं जो पेस्ट बना कर रखी थी, टमाटर, प्याज और लहसुन अदरक का, वो डाल दिए। और इसको थोड़ा जार भी धो कर डाल दे रहे हैं, बेस्ट क्यों जाने दें मसाले को, इसलिए धो कर डाल दे। अब इसको इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल दें स्वाद के अकॉर्डिंग, एक चम्मच भर के डाल के इसको अच्छे से चला देंगे। बस दो मिनट इसको भूनेंगे, उसके बाद इसमें डाल देंगे मसाले, ड्राई मसाले। तो एक चौथाई चम्मच डाल दें हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाल दें लाल मिर्च के पाउडर, आधा चम्मच डाल दें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और तीन चम्मच भर के डालेंगे सूखी धनिया पाउडर, दो तीन चम्मच इसको डाल दे रहे हैं। इन सब चीज़ों को डाल के अच्छे से मिलाऊंगी। देखो कितना प्यारा कलर अभी से आ गया, बहुत अच्छा। तब इसको हम ढक के पकाएंगे थोड़ी देर, ताकि मसाले की खुशबू अच्छे से बरकरार रहे मसाले में। अगर आप खोल के पकाओगे तो मसाले से खुशबू निकल जाती है। इसको धीमी गैस पे ही पकाएंगे हम। अब इसको खोल के थोड़ा चला दे रहे हैं। चलाने के बाद इसमें डाल दे रहे हैं चिकन गरम मसाला थोड़ा सा, ताकि इससे भी खुशबू बहुत अच्छी आए। और जब मसाला कुछ पक जाए ना तभी इसको डालना है। अब इसको डाल के हम चला देंगे। चलाने के बाद इसको भी ढक देंगे। देखो इसको हम ढक दे रहे हैं बस दो मिनट के लिए। तो देखो आप मसाले से तेल अलग हो गया, इसका मतलब मसाला हमारा पक चुका है। तब इसको थोड़ा सा चला देंगे। उसके बाद जो फ्राई करके अंडे रखे हुए हैं इसको इसमें डाल देंगे। तो सारे अंडे को हम इसमें डाल देते हैं। आप चाहे तो इसमें चाकू से थोड़ा कट लगा सकते हैं। इसमें हम खाली से सुराख कर दी थी बस, इसमें कट नहीं लगाई हूँ। इसको इसे अच्छे से चला दूँगी। चलाने के बाद इसमें हम जो मेथी रखी हूँ पका के उसको डालूँगी। देखो ये मेथी डाल दी, ये पक चुकी, एकदम सॉफ्ट हो चुकी है ये। तब इसको डाल देंगे। बहुत बेहतरीन लगती है ये अंडा करी मेथी की, बहुत मस्त बनती है ये। तब इसको मिला देंगे अच्छे से हम।
अभी सर्दी में तो भाई मेथी और पालक सारी हरी सब्ज़ियाँ मिल रही हैं। कोई सी भी सब्ज़ी आप इसमें डाल के पका सकते हैं, पालक भी डाल के पका सकते हैं। तब इसमें हम पानी डाल दिए ग्रेवी के लिए। जितना आपको गाढ़ा ग्रेवी चाहिए उतना आप डाल सकते हैं। इसमें हम थोड़ा ही डालें, डालने के बाद इसको हम ढक देंगे। ढकने के बाद देखो इसमें बॉयल आ गया। अब इसको हम थोड़ा चला देंगे, उसके बाद थोड़ी देर और पकाएंगे बस। आप चाहे तो इसमें हरी धनिया का पत्ता भी डाल सकते हैं। इसमें हम हरी धनिया का पत्ता नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हम methi anda curry बना रहे हैं, इसलिए नहीं डाल रहे इसमें। तो देखो सब्ज़ी हमारी बिल्कुल कितनी बेहतरीन पक गई, माशाअल्लाह बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही और देखने में तो लाजवाब लगी रही है। दिख रही होगी आपको कितनी बेहतरीन बनी हुई है। इसको आप रोटी, चावल, पराठे, नान किसी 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 चीज़ के साथ खाओगे ना तो बहुत ही मज़ा आने वाला है और बहुत अच्छी लगेगी। देखो अब हम गैस बंद कर दीजिए, कितनी बेहतरीन सब्ज़ी दिख रही है। वाह, आ गया ना देख के मुँह में पानी। तब इसको हम चला के चले सर्व कर लेते हैं। तो निकालते हैं हम प्लेट में इसको। क्या लग रही है यार, बहुत बेहतरीन सब्ज़ी बनी हुई है, अंडा मेथी करी सर्दियों वाली। तो गाइस ये वीडियो आपको कैसी लगी लाइक ज़रूर करना, भूलना मत। तब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद।